राजेश खन्ना की फिल्म आनंद का एक बहुत ही मशहूर डायलॉग है कि बाबू मोशाय ज़िंदगी बड़ी होनी चाहिए, लंबी नहीं। यानी जो ज़िंदगी हमें आपको मिली है उसका सफ़र भले ही लंबा ना हो, पर ऐसा ज़रूर हो कि आने वाली पीढ़ियाँ यहाँ कुर्सी पर बैठे कैमरे के सामने आप पर लिखी किताबों और आपके जीवन में घटित घटनाओं का रेफरेंस देकर आपके बारे में बातें करें, आपकी उपलब्धियों पर आश्चर्य करें और आपके जैसी ज़िंदगी जीने के सपने देखें। तो कुछ ऐसी ही हस्तियों की कहानी लेकर मैं प्रेरणा और मेरे साथ रेहान फ़ज़ल। तो रेहान जी, कार्यक्रम के पहले एपिसोड की ओर बढ़ें इससे पहले दर्शकों को बता देते हैं कि कहानियाँ किनकी होंगी, क्यों होंगी और आखिर कब और कैसे।
देखिए, ऐसे बहुत से लोग हैं जो अपने जीवन के उत्कर्ष तक नहीं पहुंच पाए लेकिन बहुत नाम कमाया। तो कुछ उदाहरण दे दें, सारे लोगों के नाम अभी से बता देंगे तो शायद लोगों का कम हो जाएगी।
दिलचस्पी
भगत सिंह का उदाहरण लीजिए, बिरसा मुंडा का उदाहरण लीजिए, अमृता शेरगिल कितनी बड़ी कलाकार हुई हैं, पेंटर हुई हैं, बहुत कम उनकी ज़िंदगी रही। स्मिता पाटिल फिल्म अभिनेत्री, बहुत कम उम्र में हमसे अलग हो गई। तो इस तरह के बहुत से हर एपिसोड में एक न एक जीवन पर हम लोग नज़र डालेंगे, लेकिन शुरुआत करेंगे विवेकानंद से। क्या किसी को इस बात का अंदाज़ा हो सकता है कि स्वामी विवेकानंद के जीवन को बदल देने में रसगुल्ला का बहुत बड़ा हाथ रहा है? स्वामी विवेकानंद को बचपन से ही खाने और खिलाने का शौक था। शायद यही वजह थी कि उन पर एक किताब लिखी गई है, Swami Vivekananda the feasting fasting monk. खाने में उनकी दिलचस्पी का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि वेद और वेदांत पर कोई किताब खरीदने से कहीं पहले उन्होंने किश्तों पर फ्रेंच कुकिंग की इंसाइक्लोपीडिया खरीद ली थी। दुनिया के सारे फलों में उन्हें सबसे अच्छा लगता था अमरूद। इसके अलावा वो मुलायम नारियल में चीनी और बर्फ मिलाकर खाने के भी शौकीन थे। गांधी जी की तरह वो भी बकरी का दूध पिया करते थे। आइसक्रीम भी विवेकानंद की कमजोरी हुआ करती थी। उसको वो हमेशा कुल्फी कहते थे। अमेरिका के शून्य से भी कम तापमान में विवेकानंद चॉकलेट आइसक्रीम खाने का कोई मौका नहीं चूकते थे। एक दिन उनके चचेरे भाई रामचंद्र दत्ता ने उनसे कहा कि वो उनके साथ दक्षिणेश्वर मंदिर चलें, जहां रामकृष्ण परमहंस हर आने वाले को रसगुल्ला खिलाते हैं। विवेकानंद ने अपने भाई से कहा कि अगर उन्हें वहां रसगुल्ला नहीं मिला तो वो रामकृष्ण के कान खींचेंगे। जाहिर है विवेकानंद को वहां निराश नहीं होना पड़ा और वो रामकृष्ण परमहंस के शिष्य बन गए।
आपने एक दिलचस्प किस्सा सुनाया और किस्से कहानियां तो बहुत हैं स्वामी विवेकानंद की ज़िंदगी से जुड़े हुए। शुरुआत उनके बचपन से करते हैं। नाम उनका कुछ और था।
जी, नरेंद्र नाथ उनको कहते थे।
जी।
विवेकानंद उनका शुरुआती नाम नहीं था।
जी।
और बचपन में बहुत ही, जिसे कहते हैं कि शैतान उद्दंड, नॉटी शब्द अंग्रेजी का अगर इसके लिए इस्तेमाल किया जाए तो बहुत सही होगा।
हम्म।
और उनको शांत करने के लिए उनको सज़ा ये दी जाती थी कि उनके सिर पर ठंडा पानी डाल दिया जाता था।
जी।
और शुरू से ही जो तमाम साधु संत आते थे उनके पीछे भागने का उनको बहुत शौक था, बड़ा फैसिनेशन था जो ये साधु लोग घर घर जाते थे उनको।
हम्म। जी।
और कई एक आध बार तो ऐसा हुआ कि घर की कई चीज़ें वो साधुओं को चुपके से दे आते थे कि एम्ब्रॉयडरी कढ़ी हुई धोती थी उनकी माँ की, वो उन्होंने साधु को दे दी। तो नतीजा ये हुआ कि जब कोई साधु की आवाज़ सुनाई देती थी तो उनको कमरे में बंद कर दिया जाता था कि ये बाहर निकले ना।
अच्छा।
12 जनवरी अठारह को उनका जन्म हुआ था विवेकानंद का कोलकाता में। और पूरे अपने जीवन में, बचपन में वो रामायण से बहुत प्रभावित रहे। बहुत गजब की उनकी याददाश्त थी, बल्कि कहा जाता है कि कई किताबें वो कंठस्थ कर लेते थे एक बार देखने से ही।
हम्म।
और बड़ी छोटी उम्र में जब लोग अक्षर को पहचानना सीख रहे होते थे बच्चे, वो पढ़ना और लिखना सब उनको आ गया था।
जी। तो पढ़ने लिखने की बात हो गई, इसके अलावा और क्या शौक थे? मतलब सुना है कि गाने का उनको शौक था और हारमोनियम भी बजा लेते थे।
जी जी, गाने बहुत अच्छे गायक थे और बाकायदा उन्होंने ट्रेनिंग ली थी क्लासिकल, इंस्ट्रूमेंटल और वोकल म्यूज़िक की, और बहुत अच्छा वो गाते थे और पखावज बजाते थे, सितार बजाते थे और तबला भी बजाते थे। इसके अलावा उनके शौक थे, उनको रेसलिंग का बड़ा शौक था और स्टिक फेंसिंग, फेंसिंग तो आमतौर से तलवारबाजी होती है, लेकिन वो डंडे से एक तरह से तलवारबाजी किया करते थे।
अच्छा। हम्म हम्म हम्म। हम्म।
उनको नौकायन का बहुत शौक शौक था, घुड़सवारी करना बहुत पसंद करते थे। तो इस तरह के उनके शौक थे। और शतरंज में भी उन्होंने महारत हासिल कर ली थी, शतरंज बहुत अच्छा खेलते थे। अठारह सौ तिरासी में प्रेसिडेंसी कॉलेज से उन्होंने बीए किया था और फिर विद्यासागर कॉलेज से उन्होंने लॉ की डिग्री दी थी।
हम्म।
वो ऑक्सफोर्ड भी जाना चाह रहे थे, लेकिन उनके पिता की मृत्यु हो गई थी, जिसकी वजह से वो विलायत नहीं जा पाए।
नहीं जा पाए। पिता अटॉर्नी थे?
जी जी जी।
अटॉर्नी थे। माँ चाहती थी कि घर गृहस्थी बस जाए, शादी कर लें, लेकिन विवेकानंद बहुत रिपल्सिव थे शादी को लेकर।
जी, माता पिता दोनों, हर माता पिता की इच्छा होती है कि उसके बेटे की शादी हो, और ये पसंद नहीं करते थे ये शादी नहीं, लेकिन फिर भी इनके पिता ने एक बड़ी अच्छे ख़ानदान की लड़की से इनकी शादी तय की, लेकिन शादी के होने से कुछ समय पहले ही इनके पिता का देहांत हो गया।
जी। हम्म। जी। पिता का देहांत हो गया। जी।
और फिर रामकृष्ण परमहंस जो इनके गुरु थे, उनका भी मानना था कि इनको शादी के बंधन में नहीं बनना चाहिए, बल्कि उनका कहना था कि किसी एक व्यक्ति या किसी एक परिवार के विवेकानंद नहीं है, पूरी दुनिया का उनके ऊपर हक है।
हम्म। नहीं है दुनिया के
तो इस तरह से और उन्होंने सोच सोचा कि वो एक जिसे कहते हैं ब्रह्मचारी का जीवन बिताएंगे।
व्यतीत।
शादी तो बहुत से लोग नहीं करते हैं, लेकिन ब्रह्मचारी का जीवन बिताना बहुत कम लोग तय करते हैं, और एक साधु की जिंदगी पूरी उम्र जिएंगे, और इसमें उनका समर्थन किया उनके गुरु रामकृष्ण परमहंस ने।
बिल्कुल। प्रभाव काफ़ी था उनका उनके जीवन पर। और रामकृष्ण परमहंस से जो पहली मुलाकात हुई उनकी, उसके बारे में बताइए। मतलब पहला इंप्रेशन तो जहाँ तक मैंने पढ़ा है काफ़ी उन्हें विचित्र नजर आए थे परमहंस।
देखिए, 1881 में पहली बार वो रामकृष्ण परमहंस से मिले और शुरू का इंप्रेशन बड़ा, जिसे कहा था कहा जाता है कि बहुत अच्छा नहीं था।
जी। हम्म।
अब वो समझते थे कि ये कल्पना लोक में यकीन करते हैं और मतलब वो फिर धीरे धीरे उन्होंने उन्हें ऑब्जर्व करना शुरू किया और फिर आ, उनके प्रभाव में वो आते चले गए।
हम्म।
और उनको सबसे अच्छी बात ये लगी परमहंस की कि उनकी समझ में ईश्वर की सबसे अच्छी सेवा करना मानव जात की सेवा करना है, मतलब ह्यूमैनिटी की सेवा करना।
जी। हम्म।
इस बात ने उनको बहुत प्रभावित किया। और फिर 1885 आते आते रामकृष्ण परमहंस के गले में कैंसर हो गया, तो इन्होंने बिल्कुल पूरी तरह से डूब कर उनकी तीमारदारी की और 16 अगस्त 1896 को परमहंस इस दुनिया में नहीं रहे और उसके बाद ही इन्होंने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की।
हम्म। स्थापना की। इसकी बात हो गई, गुरु की बात हो गई, और जब हम युवाओं के जहन में स्वामी विवेकानंद का नाम आता है, हम सुनते हैं, तो सबसे पहली बात जो याद आती है वो शिकागो में उनका दिया भाषण याद आता है। और उस भाषण की बहुत चर्चा है, अभी तक लोग पढ़ते हैं और उस पर काफ़ी बातचीत होती है। तो उस भाषण में ऐसा क्या था रेहान जी जो अभी तक लोग जो है
देखिए, उसकी बड़ी दिलचस्प कहानी है। ये मैसूर के महाराजा के यहाँ गए हुए थे, तो उन्होंने उनसे पूछा कि मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ।
जी।
तो इन्होंने इच्छा जताई कि मैं पश्चिम में जाना चाहता हूँ, अमेरिका में जाना चाहता हूँ, भारत के दर्शन का प्रचार करना चाहता हूँ। तो उन्होंने कहा इसमें कोई दिक्कत नहीं है, मैं आपके टिकट का इंतज़ाम कर लेता हूँ, लेकिन ये राजी नहीं हुए शुरू में कि उनके पैसे से ये अमेरिका जाएं, लेकिन बाद में राजी हो गए और 31 मई अठारह सौ तिरानवे को चेन्नई से एक जहाज़ होता था पेनिनसुलर, उस पर इन्होंने अमेरिका की यात्रा शुरू की। सबसे पहले कोलंबो गए और कोलंबो में वो जो रिक्लाइनिंग बुद्धा की जो मूर्ति है उसको देखकर बहुत प्रभावित हुए और फिर वहाँ से पेनांग, फिर वहाँ से सिंगापुर, वहाँ से हांगकांग होते हुए नागासाकी पहुँचे और नागासाकी वहाँ जापान में कुछ दिन उन्होंने बताए और फिर नागासाकी जापान में योकोहामा बंदरगाह से वैंकूवर के लिए इन्होंने रवाना हुए और इम्प्रेस ऑफ इंडिया उस जहाज़ का नाम था।
हम्म अच्छा। हम्म। रवाना हुए। हम्म।
और बड़ी दिलचस्प बात थी कि उस जहाज़ में जमशेद जी टाटा भी सवार थे, जिन्होंने टाटा समुदाय की, टाटा समूह की स्थापना की, वो भी उनके, और ख़ासी बातचीत इनकी हुई।
जी। टाटा ग्रुप का जी। हम्म।
और ये 30 जुलाई अठारह सौ तिरानवे को शिकागो पहुंचे और वहाँ पर हज़ारों लोग पहुंचे हुए थे इस सम्मेलन में, विश्व धर्म संकट संसद में भाग लेने के लिए। और ये सबसे युवा थे विवेकानंद, सारे प्रतिनिधियों में सबसे युवा थे।
हम्म। सबसे बात है।
और जहाँ भाषण देने की बात आई तो इनका इकतीसवां नंबर था, इकतीसवें नंबर पर इन्हें भाषण देना था, लेकिन इन्होंने अनुरोध किया कि मुझे सबसे आखिर में बोलने दिया जाए।
हम्म। बोले।
उनका अनुरोध स्वीकार कर लिया गया। लेकिन जब इनकी बारी आई तो ये बहुत नर्वस थे, इनकी बिल्कुल जीभ सूख रही थी, प्रिपेयर्ड स्पीच नहीं थी, एक्सटेम्पोर उसी वक्त इनको बोलना तैयार नहीं किया था इन्होंने, बिल्कुल बिल्कुल।
हम्म। जी, तैयार किया था उन्होंने। बोलना था। अच्छा, तैयार नहीं किया था, इम्प्रॉम्प्टू जाकर बोला वहां।
तो इन्होंने माँ सरस्वती का ध्यान किया और सीधे मंच पर पहुंचे। वहाँ डॉक्टर बैरोज होते थे, उन्होंने इंट्रोड्यूस किया और प्रेरणा जब इन्होंने एड्रेस करना शुरू किया है सिस्टर्स एंड ब्रदर्स ऑफ अमेरिका, तो बिल्कुल सारे जो सात हजार लोग खड़े थे एकदम से खड़े हो गए और स्टैंडिंग ओवेशन दो मिनट तक लगातार ताली बजती रही।
जी। ब्रदर्स ऑफ अमेरिका। हम्म।
और फिर उन्होंने अपने भाषण की शुरुआत की थी कि मैं दुनिया के सबसे यंग देश को आ, आ, को आ, सबसे पुरानी सभ्यता की ओर से धन्यवाद देता हूँ।
रिप्रेजेंट करने। जी।
इस तरह से उन्होंने उसकी शुरुआत की और उनका सार ये था कि जो हिंदू धर्म है एक तरह से सभी धर्मों में उसकी एक तरह से प्रतिष्ठा है और वो सिखाता है टॉलरेंस, जिसे कहते हैं हिंदी में सहिष्णुता।
सहिष्णुता।
सहिष्णुता का पाठ हिंदू धर्म से ज़्यादा किसी धर्म में नहीं है। तो बड़ा उनका नाम हुआ उस भाषण के बाद पूरे अमेरिका में प्रसिद्ध हो गए।
हम्म।
और फिर पूरे डेढ़ साल तक वो अमेरिका में रहे, अमेरिका में घूमते रहे, हर जगह पे गए और कई जगह उन्होंने भाषण दिए। और फिर डेढ़ साल बाद उन्होंने भारत वापस लौटने का फैसला किया। तो पहले ऑक्सफोर्ड में रुके, वहाँ पर मैक्स मुलर से उनकी मुलाकात हुई और बिपिन चंद्र पाल स्वतंत्रता सेनानी थे, उनसे मुलाकात हुई।
हम्म। अच्छा।
और जब वो भारत पहुँचे हैं चेन्नई में तो वो ज़बरदस्त स्वागत, जिसे कहते हैं सी ऑफ ह्यूमैनिटी, लोग बिल्कुल चारों तरफ और हज़ारों लोग उनके स्वागत में वहाँ उमड़ पड़े और उनका नाम हो गया था। उस स्पीच से उनका भारत तक उनकी ख्याति पहुंच गई थी।
जी।
इतनी ख्याति पहले नहीं थी वहां जाने से पहले।
पहले नहीं थी। जी।
और कहा जाता है, कहानी मशहूर है कि जब वो ट्रेन से चेन्नई से रवाना हुए और एक जगह जहां ट्रेन नहीं रुकती थी वहां लोगों ने वो रेलवे ट्रैक पर बैठ गए कि किसी तरह इनको रोका जाए और फिर वहां पर इनसे बात की जाए।
हम्म हम्म। जी। हम्म।
तो इतनी प्रसिद्धि थी।
प्रसिद्धि हो गई।
और फिर इसके बाद तो पूरे भारत में उन्होंने दौरा किया, हरिद्वार गए, बनारस गए, बम्बई गए, पुणे गए, पूरे भारत में, और मशहूर हो गए उनका इस भाषण की वजह से भी, और उनका व्यक्तित्व भी बहुत प्रभावी व्यक्तित्व था।
हम्म। जी, बहुत प्रभावी था। अ, अंतिम वक्त कैसा था? क्योंकि कार्यक्रम का पूरा एक कहें तो सार है इसमें कि वैसे लोग जिन्होंने बहुत जल्दी हमें छोड़ दिया और अंतिम क्षण जो उनका था, कहते हैं बहुत बीमारियां थीं,
देखिए देखिए डील डॉल बहुत अच्छा था, देखने में बहुत आ, आ, स्वस्थ लगते थे, लेकिन आ, आ, स्वास्थ्य उनका खराब रहता था।
देखने में बहुत स्वस्थ लगते थे।
डायबिटिक थे, उनके पिता भी डायबिटिक थे, और कहा जाता है कि अंतिम दिन उन्होंने तीन घंटे तक मेडिटेशन किया, फिर खाना खाया दिन का, और शाम को जब वहाँ मठ में घंटी बजती थी शाम के खाने की, तो ये अपने कमरे में चले गए और करीब आठ बजे इन्होंने अपने एक शिष्य को बुलाया और कहा कि आप मेरे सिर पर पंखा कर दीजिए।
हम्म।
उनको बहुत गर्मी लग रही थी। और करीब आठ बज के दस मिनट के आसपास इन्होंने एक बहुत, इनका हाथ कांपने लगा और उन्होंने एक बहुत गहरी सांस ली।
जी। हम्म हम्म।
तो लोग परेशान हो गए और दो मिनट तक कोई गतिविधि नहीं हुई। फिर उन्होंने एक गहरी सांस ली और फिर उनकी आंख एक जगह पर केंद्रित हो गई और जिसे कहते हैं कि एक डिवाइन तेज उनके चेहरे से निकल रहा था।
निकला।
और वहाँ जो उनके शिष्य थे उन्होंने उनसे बात करने की कोशिश की, उन्होंने एक तरह से जिलाने की कोशिश की, लेकिन जब कोई उसका परिणाम नहीं निकला तो डॉक्टर को बुलाया गया। डॉक्टर करीब साढ़े दस के आसपास आया और उसने उनको माउथ टू माउथ वो सांस देने की कोशिश की, लेकिन
एयर देने की कोशिश की। हम्म।
उसका कोई फ़ायदा नहीं मिला और कभी करीब आधी रात के समय उनको मृत घोषित कर दिया गया। और फिर सिस्टर निवेदिता उनकी शिष्या थीं, वो पूरे रात और पूरे दिन भर उनके शरीर पर, मृत शरीर पर पंखा करती रहीं।
हम्म।
तो सिर्फ उनतालीस वर्ष पाँच महीने और इक्कीस दिन में इन इन्होंने इनका देहावसान हुआ और ये और उनकी एक तरह से ये भविष्यवाणी सत्य हुई कि मैं चालीसवां वसंत अपना नहीं देख पाऊंगा।
जी। नहीं देख। तो ऐसी ही कुछ हस्तियों की कहानी लेकर हम हर हफ्ते आपके सामने हाजिर होंगे। आज कहानी विवेकानंद की थी, अगले हफ्ते किसकी होगी ये देखने के लिए आपको आना होगा बीबीसी हिंदी के यूट्यूब और तमाम सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर। तब तक मुझे और
रेहान को आज्ञा दीजिए। नमस्कार।
नमस्कार।